जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबको india my jaan पर स्वागत है। दोस्तों आज AMCA को लेकर एक बड़ा न्यूज आया है। न्यूज ये है, अगले साल से मतलब 2022 से भारत सरकार AMCA को बनाने को लेकर 15,000 करोड़ रुपया डेवलपमेंट और रिसर्च के लिए देगा। इसके बाद AMCA का पहला प्रोटोटाइप 2 से 3 साल के अंदर बनेगा और प्रोटोटाइप बनने के बाद 3-4 साल तक टेस्ट होगा, फिर AMCA प्रोडक्शन लाइन में जाएगा। हालांकि ये न्यूज़ जब आया तब बहुत सारे दोस्तों का डिफरेंट टाइप का सवाल था, अगर सिर्फ डेवलपमेंट और रिसर्च के लिए लगभग 2 बिलियन डॉलर खर्चा हो रहा है तो फिर आगे जब हम ज़्यादा नंबर पर ये जेट को खरीदेंगे तो उसका तो कॉस्ट अलग ही होगा। तो हम इतने सारे रुपया खर्चा करने के बजाय क्यों हम दूसरे देश से जो proven fifth generation fighter aircraft है, मतलब जो ऑलरेडी एग्जिस्ट है और कुछ सालों से सर्विस दे रहे हैं, वो क्यों हम नहीं खरीद रहे हैं, जैसे कि एफ थर्टी फाइव या फिर रसिया का अब नया जो सुखोई 75 आया है। हालांकि दोस्तों आज मैं इस वीडियो में ये नहीं बात करने वाला हूँ कि हमें क्या खुद अपने देश में fifth generation fighter aircraft बनाने को लेकर जाना चाहिए या फिर दूसरे देशों से हम फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट खरीदना चाहिए, इस पर मैं ज़्यादा फोकस नहीं करूंगा। मेरा मेन फोकस होगा भारत सरकार अब जो पैसा खर्चा कर रहा है वो कोई बहुत ज़्यादा रकम है नहीं। अगर आप उसे दूसरे देशों की fifth generation fighter aircraft बनाने को लेकर जितना पैसा खर्चा हुआ है उसके साथ कंपेयर करोगे तो। इसके साथ और भी बहुत कुछ छोटे-मोटे सवाल है जिसके ऊपर मैं आज बात करने वाला हूं। जानने के लिए आप आखिर तक के वीडियो को देखते रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। इसके साथ दोस्तों वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, दोस्तों ये वीडियो में मैं जितना भी फुटेज इस्तेमाल करने वाला हूँ वो एफ ट्वेंटी टू और एफ थर्टी फाइव का ही इस्तेमाल करूँगा, क्योंकि आप सब जानते हैं AMCA का तो बहुत सारा फुटेज या फिर इमेज तो है नहीं, तो आपको समझाने के लिए मैं दूसरे देशों का फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट को AMCA के तौर पर इस्तेमाल करूँगा। दोस्तों AMCA में ज़्यादातर इंडियन टेक्नोलॉजी ही इस्तेमाल होगा, क्योंकि अब हम तेजस फाइटर एयरक्राफ्ट बना रहे हैं, इसके बाद तेजस मार्क टू आएगा, इसके बाद और भी जितने फाइटर एयरक्राफ्ट आएगा उसमें इंडिया की टेक्नोलॉजी बढ़ता जाएगा और ये AMCA प्रोजेक्ट में भारत को काफ़ी मदद करेंगे। हालांकि इंजन एक बड़ा इशू है, क्योंकि अब तक हम भारत में एक ताकतवर जेट इंजन को नहीं बना पाए हैं, इसलिए जो AMCA का पहला प्रोटोटाइप है या फिर शुरुआत में कुछ जेट अमेरिका की एफ फोर वन फोर इंजन से उड़ेंगे, लेकिन बाद में जो प्रोडक्शन लाइन में जेट जाएंगे उनमें एफ फोर वन फोर से भी ज़्यादा ताकतवर इंजन लगेगा। हालांकि अब AMCA का इंजन बनाने को लेकर ब्रिटेन का रोल्स रॉयस कंपनी के साथ डील होने की चांस ज़्यादा है। हालांकि ये न्यूज़ अभी तक कंफर्म नहीं है, आने वाले 1-2 साल के अंदर कंफर्म हो जाएगा भारत कौन सा देश के साथ मिलकर AMCA के लिए ताकतवर जेट इंजन बनाएगा, क्योंकि जो F four one four engine है वो ज़्यादा से ज़्यादा 98 किलोन्यूटन थ्रस्ट पैदा कर सकता है। लेकिन एक AMCA जैसे फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट के लिए मिनिमम 110 और 120 किलोन्यूटन वाला इंजन चाहिए। अब हमारे पास ब्रिटेन की रोल्स रॉयस, फ्रांस का स्नेकमा और अमेरिका की कंपनी भी ऑप्शन में है, लेकिन रेस में ब्रिटेन आगे है। 2022 तक ये फाइनल हो जाएगा हमारा AMCA में किस देश का इंजन लगेगा और हम कौन से देश के साथ पार्टनरशिप में हमारे देश में इंजन बनाने वाले हैं। इसके अलावा राडार से लेकर बाकी सारे चीज इंडियन टेक्नोलॉजी से बनने वाला है। अगर हम हथियार की बात करें तो AMCA में लगभग 90 टू 95% हथियार Made-in-India होगा। देखिए, अब जितना भी रिपोर्ट है, जब AMCA नॉन स्टेल्थ वर्जन में होगा, जब वो वेपन बेली के साथ साथ हार्ड पॉइंट में भी मिसाइल और बम को लेकर जा पाएगा, तब वो 14 के करीब मिसाइल और बम को अपने साथ लेकर जा पाएगा और, और ये वजन तकरीबन 9 टन के बराबर होगा। अगर हम एयर टू एयर मिसाइल की बात करें तो इसमें अस्त्र I R, Astra mark one, mark two, mark three जैसे मिसाइल इस्तेमाल होगा। एयर टू ग्राउंड में ब्रह्मोस एन जी, रुद्रम वन और सांट जैसे मिसाइल होंगे। बम की बात करें तो D R D O सौ, D R D O glides bomb जैसे बम भी उसमें इस्तेमाल होंगे और आने वाले टाइम में इसमें और भी बहुत सारे Made-in-India हथियार इस्तेमाल होंगे। अब दोस्तों मैं आता हूँ मेन सवाल के ऊपर, कॉस्ट के ऊपर। क्या भारत AMCA के ऊपर बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा कर रहा है? देखिए, जब आप सुनोगे सिर्फ AMCA को बनाने को लेकर 2 बिलियन डॉलर खर्चा हो रहा है, फिर जब उसका ऑर्डर आएगा तो और 10-12 बिलियन डॉलर खर्चा हो सकता है। तो आपको लगेगा कि ये तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। देखिए, normally fifth generation fighter aircraft costly तो होते हैं, लेकिन दोस्तों अगर आप जब दूसरे देशों की फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट बनाने को लेकर डेवलपमेंट कॉस्ट या फिर लाइफ टाइम प्रोग्राम कॉस्ट को देखोगे तो आपका होश उड़ जाएगा। मैं पहले अमेरिका से ही शुरू करता हूँ। आप सब जानते हैं अब अमेरिका के पास दो फिफ्थ जनरेशन फाइटर एयरक्राफ्ट है, एक एफ ट्वेंटी टू और एक F thirty five. F twenty two का प्रोडक्शन तो 10-12 साल पहले ही बंद हो चुका है और आज से लगभग 10-15 साल पहले या 20 साल पहले जब उसको बनाने को लेकर डेवलपमेंट कॉस्ट जारी किया गया था, तकरीबन 32 बिलियन डॉलर आज से 20 साल पहले अमेरिका एफ ट्वेंटी टू को बनाने को लेकर खर्चा किया था। बाद में और 30-40 बिलियन डॉलर खर्चा करके 200 के करीब फाइटर एयरक्राफ्ट का ऑर्डर दिया गया था। अब मैं आ रहा हूँ एफ थर्टी फाइव के ऊपर। हालांकि एफ थर्टी फाइव का डेवलपमेंट कॉस्ट कितना है उसके ऊपर तो बहुत ज़्यादा रिपोर्ट मुझे नहीं मिला, लेकिन एफ थर्टी फाइव का टोटल लाइफ टाइम कॉस्ट सुन के आपका होश उड़ जाएगा। एफ थर्टी फाइव का टोटल लाइफ टाइम कॉस्ट है 1.6 ट्रिलियन डॉलर। जी हाँ, 1.6 ट्रिलियन डॉलर मतलब लगभग अगर आप India की इकोनॉमी के साथ कंपेयर करोगे, अब हमारा इकोनॉमी है 3 ट्रिलियन डॉलर के करीब, लगभग 60% India का इकोनॉमी F thirty five program cost या फिर उसका लाइफ टाइम कॉस्ट में खर्चा होगा। और इतने रकम में दुनिया के लगभग 90 परसेंट कंट्री का, मतलब इंडिविजुअली बता रहा हूँ, ये जीडीपी से ऊपर है। हालांकि ये भी फैक्ट है, एफ थर्टी फाइव अमेरिका बहुत ज़्यादा नंबर पर बनाने वाला है और तकरीबन 10-12 कंट्री तो आगे जाकर इसे खरीदेंगे ही। अब एफ थर्टी फाइव पहले से ही है, अब अमेरिका एफ थर्टी फाइव का और एक वर्जन बनाने वाला है, सिर्फ वो लेटेस्ट वर्जन के लिए उसका डेवलपमेंट कॉस्ट अमेरिका तकरीबन 8-10 बिलियन डॉलर के ऊपर खर्चा करने वाला है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो ये जो स्टेल्थ फाइटर एयरक्राफ्ट है या फिर fifth generation fighter aircraft है उसको बनाने को लेकर कितना खर्चा होता है। अब मैं चीन के ऊपर आता हूँ। चीन भी अपना जे ट्वेंटी फाइटर एयरक्राफ्ट बनाने को लेकर तकरीबन 5 बिलियन डॉलर खर्चा किया है। ये रकम आपको कम लग रहा होगा, लेकिन ये रकम तो अमेरिका के कंपेयर से जरूर कम है। लेकिन ये आप ध्यान पे रखिए, 2010-12 के करीब चाइना ने साइबर अटैक करके बहुत सारे स्टेल्थ फाइटर एयरक्राफ्ट बनाने को लेकर डाटा को अमेरिका से हैक किया था। अब अगर आप रशिया के ऊपर आओगे तो आप सब जानते हैं भारत और रशिया मिलकर सुखोई 57 जेट बनाने वाले थे। तब ये रशिया की तरफ से ऑफर दिया गया था, तब दोनों देश 6-6 बिलियन डॉलर सुखोई 57 प्रोजेक्ट में लगाएंगे, मतलब डेवलपमेंट कॉस्ट में तकरीबन 12 बिलियन डॉलर खर्चा होना था। इसके बाद से जो जेट ऑर्डर होते उसका कॉस्ट और होता। हालांकि अब रशिया जो सुखोई 75 बनाया है उसका प्रोग्राम कॉस्ट कितना है, डेवलपमेंट कॉस्ट कितना है, उसके ऊपर तो खुलासा नहीं है। हालांकि रशिया ये मार्केटिंग कर रहा है, ये जो जेट है उसका प्राइस बहुत ज़्यादा कम होने वाला है। लेकिन दोस्तों एक्चुअल सच्चाई में ऐसा नहीं होगा। ये आप कह सकते हो मार्केटिंग में बेवकूफ़ बनाने का एक अच्छा तरीका है। अगर रशिया सच में भी इतने कम प्राइस में, मतलब 40 मिलियन डॉलर के कम प्राइस में एक fifth generation fighter aircraft बेच भी देता है, लेकिन बाद में वो और भी कई सारे तरीके से पैसा कमा सकता है, जैसे कि मिसाइल मेंटेनेंस वगैरह कॉस्ट बहुत ज़्यादा है होगा। तो कोई बात मैं इसी टॉपिक पर आपको अच्छे से समझाऊंगा। अब आप समझ गए होंगे एक fifth generation fighter aircraft को बनाना एक मजाक की बात नहीं है। और हर वक्त हर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ये नहीं होगा कि हम दूसरे देशों से फाइटर एयरक्राफ्ट खरीद कर इस्तेमाल करें। अगर ऐसा कंटिन्यू रहा तो हम खुद कभी भी आत्मनिर्भर नहीं बन पाएंगे और देश में अच्छा फाइटर एयरक्राफ्ट को कभी भी नहीं बना पाएंगे। दोस्तों आज के टॉपिक में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, और ये वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करने के साथ साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, और सब्सक्राइब बटन के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस करिए ताकि आगे आप मेरा आने वाले वीडियो को मिस ना कर सके। दोस्तों रुकता हूँ, बहुत जल्द और एक नया टॉपिक के साथ मिलूंगा। नमस्कार, जय हिंद।